Hi guys, welcome back to another video. इस वीडियो में हम HPPSC PGT paper 1 के लिए NATIONAL AND INTERNATIONAL GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस HPPSC के ही प्रीवियस पेपर 1 में पूछे गए थे। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, which following is correct about Citizenship Amendment Act 2019 of India. Bharat के वर्ष 2019 के नागरिक संशोधन जो अधिनियम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? पहला स्टेटमेंट है the parliament passed it on December fifth 2019, तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है। सेकंड है it got president's assent on December twentieth 2019, तो ये भी डेट गलत है यहाँ पे। थर्ड है it has made foreign illegal migrants of six religions communities eligible for Indian citizenship, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। छह धर्मों के अवैध धार्मिक प्रवासी समुदायों को भारत की नागरिकता के लिए उपयुक्त माना गया है, छह धर्मों के। ओके, अब ये कौन-कौन से धर्म है? ये छह धर्म नॉन मुस्लिम धर्म है। ओके, इसमें मुस्लिम कम्युनिटी शामिल नहीं की गई थी। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इसमें। अब ये कौन-कौन से धर्म है? एक तो हिंदूज हैं, दूसरा Sikh, third Buddhist, fourth Jainism और पारसीज, और लास्ट है क्रिश्चियंस। ओके, ये छह धर्मों के प्रवासी समुदायों को भारत में नागरिकता के लिए उपयुक्त माना गया है। Okay, Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi and Christians. Okay, ये छह धर्म है। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है question number 27, the wildlife sanctuary covers how much geographical area of Gujarat state. Gujarat राज्य का कितना भौगोलिक क्षेत्र वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के लिए सुरक्षित है? तो टोटल जियोग्राफिकल एरिया का यहाँ पूछा है हाउ मच जियोग्राफिकल एरिया, तो 8.71% जियोग्राफिकल एरिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के लिए सुरक्षित रखा गया है। ओके, गुजरात राज्य में। ऑप्शन इसमें बी करेक्ट होगा, 8.71%। नेक्स्ट क्वेश्चन है under the jurisdiction of which following high court fall the Andaman and Nicobar islands. Andaman और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किस हाई कोर्ट के अधिकार क्षेत्र में है? तो अंडमान निकोबार आइलैंड जो है ये कोलकाता हाई कोर्ट के अंतर्गत आते हैं। ओके, इनके ज्यूरिसडिक्शन में है ये। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, Calcutta high court. Kolkata high court ये ओल्डेस्ट हाई कोर्ट है भारत का। इसकी स्थापना हुई थी 1862 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, which following constitutional amendment of India Sikkim has been admitted into the Union of India as a state. निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन द्वारा सिक्किम को राज्य के तौर पर भारतीय संघ में शामिल किया गया था? तो कौन सा अमेंडमेंट पूछा है, वो कौन सा अमेंडमेंट था? वो था twenty sixth amendment act. Option C correct होगा, ट्वेंटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट 1975। कई बार ईयर पूछ लिया जाता है तो 1975।
ओके, 1975 में यह अमेंड किया गया था, 36वां संविधान संशोधन 1975। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है question number 30, identify the correct rank of India in the sustainable development goals index 2021 from the following. Sustainable development goals index 2021 में भारत का सही दर्जा या स्थान की पहचान कीजिए। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में, गोल्स इंडेक्स में भारत का रैंक था वन ट्वेंटियथ, ओके, एक सौ बीसवां रैंक था भारत का। और कई बार स्कोर पूछ लिया जाता है तो स्कोर था 60.07 स्कोर था। ओके, टॉप 3 कंट्रीज कौन-कौन थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स इंडेक्स 2021 में? तो टॉप पे थी एक तो फिनलैंड, फिनलैंड दूसरे पे स्वीडन एंड डेनमार्क, ये 3 कंट्रीज थी टॉप 3। ओके, भारत का रैंक था वन ट्वेंटियथ और स्कोर 60.07। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, identify the target for physical deficit which has been projected for 2025-26 in India's अंतरिम बजट 2024-25। भारत के अंतरिम बजट 2024-25 में वर्ष 25-26 के वित्तीय घाटे के लक्ष्य के अनुमान की पहचान कीजिए। तो जो वित्तीय घाटे का, वित्तीय घाटे का लक्ष्य के अनुमान की गई थी वो थी 4.5%। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, 4.5%, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 32, in which year the Nilgiri railway was added as a world heritage site. Nilgiri railway को किस वर्ष विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया? तो नीलगिरी रेलवे को वर्ष 2005 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था, 2005 में। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, 2005। ये जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, ये करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछा गया था और अभी हमने तकरीबन 2 घंटे की लास्ट 6 मंथ्स की करंट अफेयर की वीडियो अपलोड की है, उसमें ये क्वेश्चन हमने डिटेल में डिस्कस किया था एम, एम एस स्वामीनाथन का, और हमने अपनी कई वीडियोस में ये क्वेश्चन डिस्कस किया है। Identify the following about M S Swaminathan, the father of India's green revolution. M Swaminathan जिन्हें father of India's green revolution के नाम से जाना जाता है, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे सही है? He developed the high yield variety seeds of wheat alone. Okay, तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है। अगली है he was awarded the first world food prize. इसे या इन्हें प्रथम विश्व आहार पुरस्कार मिला, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। ये फर्स्ट पर्सन थे जिनको अवार्ड दिया गया था वर्ल्ड फूड प्राइज से। ओके, ऑप्शन बी तो करेक्ट है, स्टेटमेंट बी सेकंड सही है। थर्ड स्टेटमेंट देखते हैं, he is awarded the Bharat Ratna in Feb 2024। तो 2024 फरवरी में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। ओके, तो थर्ड भी बिल्कुल करेक्ट है। तो option 2 and 3 is correct, option 2 and 3, option B इसमें करेक्ट होगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34। ये ट्रिकी क्वेश्चन है, है क्वेश्चन बेसिक वैसे। Which BRICS member country has the largest geographical area. अब ब्रिक्स जो नाम पड़ा है ब्रिक्स, ये कंट्री के नाम से ही है, जैसे बी से ब्राजील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना एंड एस से साउथ अफ्रीका। आपको बताना है कि ये जो ब्रिक्स कंट्रीज हैं, मेंबर्स हैं, इनमें से सबसे ज़्यादा ज्योग्राफिकल एरिया किस कंट्री का है। तो यहाँ अगर आपको सिंपली कंट्रीज़ का ज्योग्राफिकल एरिया की हायरार्की पता है कि सबसे ज़्यादा किसका है, उससे कम किसका है, तो आप इसको क्वेश्चन को कर पाएंगे। दुनिया का सबसे बड़ा देश रशिया है, तो इसमें रशिया ब्रिक्स का भी है, मेंबर है। ओके, ऑप्शन डी इसमें करेक्ट होगा, लार्जेस्ट एरिया है रशिया का। ऑल ओवर वर्ल्ड में भी अगर देखें तो रशिया का ही टॉप पे है। दूसरे पे वैसे कनाडा है, लेकिन वो ब्रिक्स में नहीं है। थर्ड पे आएगा फिर चाइना। ओके, सेकंड ब्रिक्स में सेकंड और ऑल ओवर वर्ल्ड में थर्ड नंबर पे है चाइना एरिया वाइज। फोर्थ पे है यूएस जो ब्रिक्स का मेंबर नहीं है, और फिफ्थ पे है ब्राजील। ऑल ओवर वर्ल्ड की हम बात कर रहे हैं, अगर ब्रिक्स में देखें तो ये थर्ड रैंक आ जाएगा इसका। ओके, तो ब्रिक्स में फर्स्ट रैंक है रसिया का, सेकंड है चाइना का, थर्ड है ब्राज़ील का, और भारत का रैंक कौन सा है? भारत का फिफ्थ रैंक है ऑल ओवर वर्ल्ड में क्षेत्रफल की दृष्टि से। ओके, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा, रशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 35, the Nobel peace prize 2023 was awarded to Narges Mohammadi, an activist of country. ये क्वेश्चन अभी कल के पेपर में भी आया था, कल था पीजीटी इंग्लिश का पेपर। पीजीटी इंग्लिश के पेपर की अगर किसी ने वीडियोस देखी होगी तो ये आज क्वेश्चन उनका ठीक होना था। नरगिस मोहम्मदी ये ईरानियन एक्टिविस्ट हैं, ओके, ईरान से हैं ये। कल यहाँ नाम नहीं पूछा था, कल पूछा था कि नोबेल पीस प्राइज 2023 किस कंट्री के पर्सन को दिया गया। ओके, तो ईरान वहाँ पे ऑप्शन में था, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अब यहाँ पे नाम दिया गया है, यहाँ पे नाम अभी दिया गया है। ओके, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा इसका, ईरान। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि नोबेल पीस नोबेल प्राइज की शुरुआत कब हुई थी, किस वर्ष सबसे पहली बार नोबेल प्राइज दिया गया था। अगला क्वेश्चन है question number 36, in which following country is located the Angkor Wat, the largest religious structure in the world. तो एंकोर वाट जो टेम्पल है ये किस कंट्री में है? तो ये कंबोडिया में है। ओके, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, कंबोडिया में। इसको बनाया गया था अराउंड ट्वेल्थ सेंचुरी में किंग सूर्यवर्मन द्वारा, किंग सूर्यवर्मन द्वारा ट्वेल्थ सेंचुरी में इसमें निर्माण किया गया था और ये कंबोडिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, identify from the following which is the world radio day. अब हमने जनवरी, फरवरी, मार्च इन मंथ्स के डेज डिटेल में डिस्कस किए थे। वर्ल्ड रेडियो डे सेलिब्रेट किया जाता है थर्टीन ऑफ फरवरी को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, थर्टीन ऑफ फरवरी। और इसी दिन वर्ल्ड रेडियो के दिन भी राष्ट्रीय महिला दिवस भी मनाया जाता है। ओके, राष्ट्रीय महिला दिवस, नेशनल वुमेन डे सेलिब्रेट किया जाता है थर्टीन ऑफ फरवरी को। एक world female world women day celebrate किया जाता है आठ मार्च को, लेकिन नेशनल पूछा जाए तो थर्टीन ऑफ फरवरी को। वर्ल्ड रेडियो डे भी इसी दिन सेलिब्रेट किया जाता है। इंटरनेशनल मदर टंग डे इक्कीस फरवरी को, बारह फरवरी को उत्पादकता डे, राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस आठ आठ फरवरी को, चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस। अगला क्वेश्चन है, when was the Kyoto convention held for reducing harmful emission? Harmful emission को घटाने के लिए क्योटो सम्मेलन कब हुआ? तो क्योटो कन्वेंशन हुआ था उन्नीस सौ सत्तानवे को, 1997 को। अगर एग्जैक्ट डेट पूछ ली जाए तो 11 दिसंबर, ओके, इलेवेंथ ऑफ दिसंबर 1997 को ये कन्वेंशन हुआ था, ये सम्मेलन हुआ था। ओके, और इस कन्वेंशन को इम्प्लीमेंट किया गया, फोर्स किया गया 2005 में। ओके, 16 फरवरी, सिक्सटीन ऑफ फेब 2005 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 39, identify the prime minister of South Africa who was the architect of apartheid to tighten up control over blacks. दक्षिण अफ्रीका के प्रधानमंत्री की पहचान कीजिए जिसने काले रंग के लोगों पर अधिक कड़ा नियंत्रण रखने के लिए रंगभेद की नीति अपनाई। तो ये साउथ अफ्रीकन प्राइम मिनिस्टर थे एच वेरवोर्ड, या इनका पूरा नाम भी था हेनरिक वेरवोर्ड। ओके, हेनरिक वेरवोर्ड ये प्राइम मिनिस्टर थे साउथ अफ्रीका के, जिन्होंने काले रंग के लोगों पर अधिक कड़ा नियंत्रण रखने के लिए रंगभेद की नीति अपनाई थी। इनका टेन्योर जो था पीएम का वो था 1958 से 66 तक, ओके, साउथ अफ्रीका में एज अ प्राइम मिनिस्टर। और इंडिया जीके का लास्ट क्वेश्चन पूछा गया है, question number 40, in which tennis grand slam Novak जोकोविच has won the record twenty fourth grand slam title? Tennis के किस ग्रैंड स्लैम में नोवाक जोकोविच ने रिकॉर्ड अपना चौबीसवां ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है? तो उन्होंने अपना चौबीसवां ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है यूएस ओपन 2023, ओके, यूएस ओपन 2023 में इसका करेक्ट आंसर होगा ग्रैंड स्लैम यूएस ओपन 2023 में। अब हिमाचल में है, which of the following articles of Indian constitution provide provides safeguards to the Anglo Indian community? भारतीय संविधान की निम्नलिखित कौन सी धारा, कौन सा आर्टिकल एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को सुरक्षा उपलब्ध करवाती है? सुरक्षा उपलब्ध करवाती है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को article double three one, article double three one, article तीन सौ इकतीस, ऑप्शन सी इसमें करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर 27 है, consider the following about the union territory of Puducherry. Puducherry के बारे में जो यहाँ पे स्टेटमेंट दी गई है इन पे विचार कीजिए। पहला है, पहली स्टेटमेंट है it is the smallest union territory of India. तो ये स्मॉलेस्ट यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, तो जो कि स्टेटमेंट सही नहीं है, स्टेटमेंट गलत है। स्मॉलेस्ट यूनियन टेरिटरी है लक्षद्वीप, ओके, पुडुचेरी नहीं है, लक्षद्वीप है, तो ऑप्शन स्टेटमेंट फर्स्ट गलत हो जाएगी। तो यहाँ पे जितने भी ऑप्शन में स्टेटमेंट फर्स्ट है वो तो गलत हो जाएगा, ऑप्शन ए चला जाएगा, ऑप्शन फोर्थ भी डिलीट हो जाएगा। ओके, तो ऑप्शन फर्स्ट और ऑप्शन फोर्थ जो गलत हो जाएगा। सेकंड स्टेटमेंट है it was one of the headquarters of the French government in India. तो फ्रेंच गवर्नमेंट, फ्रांसीसी सरकार का मुख्यालय होता था यहाँ पे किसी समय में भारत में। ओके, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, स्टेट सेकंड स्टेटमेंट सही है। थर्ड स्टेटमेंट है it is bounded on the north by the bay, Bay of Bengal. और फोर्थ स्टेटमेंट है it has nearly 77 large industrial enterprises. तो यहाँ पे स्टेटमेंट थर्ड बिल्कुल करेक्ट है, उत्तर में है बंगाल की खाड़ी तक है। ओके, सो ऑप्शन 3 और ऑप्शन, अ, सेकंड करेक्ट है। Statement 2 and 3 option number C इसमें सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, which of the following is correct about the state of Goa. Goa राज्य के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहली स्टेटमेंट है it, its forest cover is above the national requirement. तो नेशनल रिक्वायरमेंट जो फॉरेस्ट को लेकर है वो है thirty पर, thirty three percent of total geographical area of the state. जो फॉरेस्ट कवर एरिया है गोवा स्टेट का वो है 59.94% जो कि अबव है, मांग से अधिक है जितनी रिक्वायरमेंट है, वन आवरण राष्ट्रीय रिक्वायरमेंट से अधिक है। ओके, तो स्टेटमेंट फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट अगर देखें तो इसका तो ऑप्शन ए ही अब करेक्ट होगा क्योंकि पहली स्टेटमेंट करेक्ट हो गई है। स्टेटमेंट 2 अगर देखें तो major part of Goa is Panaji. Goa का सबसे बड़ा बंदरगाह पणजी है। बन-, पणजी बंदरगाह है गोवा का, लेकिन ये बड़ा बंदरगाह नहीं है, एक स्मॉल छोटा बंदरगाह है, छोटा पोर्ट है ये। तो स्टेटमेंट 2 गलत हो जाएगी, स्टेटमेंट फर्स्ट करेक्ट है। थर्ड है त्रिकोल नदी इसके दक्षिण में बहती है, तो Trikol river runs on its south, तो ये इसके नॉर्दर्न पार्ट में बहती है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। फोर्थ है तो इसका ऑप्शन ए ही करेक्ट होगा क्योंकि ये सेकंड और थर्ड तो यहाँ पे गलत है, केवल एक ही बताना था कौन सा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 31, India's spacecraft Aditya, Aditya L one, Aditya one reached the parking spot after a mission of days in January 2024। जनवरी 2024 में भारत का अंतरिक्ष यान आदित्य एल वन या आदित्य वन कितने दिनों बाद पार्किंग क्षेत्र में पहुंचा? तो ये 126 दिन के बाद अपने पार्किंग क्षेत्र में पहुंचा और पार्किंग स्पॉट पे ऑप्शन ए करेक्ट होगा 126 डेज। ये सितंबर सितंबर टू सितंबर को टू सितंबर 2023 को भेजा गया था सतीश धवन स्पेस सेंटर से। ओके, सतीश धवन स्पेस सेंटर से ये भेजा गया था श्रीहरिकोटा से, श्रीहरिकोटा से। 126 दिनों बाद जनवरी 2024 में ये अपने पार्किंग स्पॉट पे पहुंचा। ऑप्शन ए इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है question number 32, the Dronacharya award in life time category 2023 is given to Bhaskaran E for the coach in the sport of life time category 2023 में द्रोणाचार्य अवार्ड कोच भास्करन ई को किस खेल में मिला है? तो कोच भास्करन को कबड्डी के कोच के तौर पे द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ओके, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, कबड्डी। इनके साथ एक और पर्सन थे जसकीरत सिंह। जसकीरत सिंह को भी द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया है लाइफ टाइम कैटेगरी 2023। इन्हें गोल्फ में दिया गया है। ओके, गोल्फ। इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी करेक्ट होगा, कबड्डी। अगला क्वेश्चन है question number 33, which of the following dams is the highest in India? Bharat में निम्नलिखित में से कौन सा बांध सबसे ऊंचा है? तो टिहरी डैम सबसे ऊंचा बांध है, highest dam in India Tehri dam, ये उत्तराखंड में है। ओके, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 34, of the following which is the latest international environmental agreement? निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरणीय समझौता सबसे बाद का है, सबसे लास्ट में हुआ है? कौन सा एग्रीमेंट है international environmental agreement? Montreal protocol है, क्योटो प्रोटोकॉल है, ये बेसल कन्वेंशन है या ग्लासगो क्लाइमेट पैक्ट है? तो सबसे लास्ट में जो हुआ है वो है Glasgow climate pact. Glasgow climate pact sign हुआ था 2021 में, 2021 में। एग्जैक्ट डेट की बात करें तो तेरह, थर्टीन्थ ऑफ नवंबर 2022 को ये पैक्ट साइन हुआ था, ग्लासगो क्लाइमेट पैक्ट 2021 में। अगर और पैक्ट्स की बात करें यहाँ पे मॉन्ट्रियल पैक्ट अठारह सौ सत्तानवे में साइन हुआ। इसके बाद क्योटो, क्योटो प्रोटोकॉल ये पूरे सौ बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में साइन हुआ। बेसल, बेसल कन्वेंशन 1989 में और सबसे लास्ट में 2021 में हुआ ग्लासगो क्लाइमेट पैक्ट। तो ऑप्शन डी इसमें करेक्ट होगा, ग्लासगो क्लाइमेट पैक्ट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35। ये ऊपर वाले क्वेश्चन में आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। एक रामसर पैक्ट साइन हुआ था ईरान में, रामसर कन्वेंशन, वो कब हुआ था? रामसर कन्वेंशन कब साइन हुआ था ईरान में जो हुआ था, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35। क्वेश्चन नंबर 35 है Ajit Singh Gill, a hockey Olympian who died in January 2024 was a nationalist, was a national of Olympic के खिलाड़ी, हॉकी खिलाड़ी अजीत सिंह गिल, जिनका निधन जनवरी 2024 में देहांत हो गया जिनका, वे किस देश के नागरिक थे? हुए तो जो अजीत सिंह गिल थे ये सिंगापुर के नागरिक थे, इनके पास सिंगापुर की नागरिकता थी। थे ये भारतीय मूल के, इंडियन थे ये वैसे तो, लेकिन इनके पास सिंगापुर की नागरिकता थी, तो ये सिंगापुर इसमें करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। इनकी डेथ हुई है अभी 95 ईयर्स के थे ये। 1956 के जो मेलबर्न गेम्स हुई थी इसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। ओके, 1956 में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 है, which former prime minister of United Kingdom has assumed the office of secretary of the state for foreign Commonwealth and development affairs. United Kingdom UK के किस पूर्व प्रधानमंत्री ने secretary of state for foreign Commonwealth and development affair का पद संभाला है? तो जिन्होंने ये पद संभाला है वे है डेविड कैमरॉन। डेविड कैमरॉन के पास ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है secretary of the state of foreign Commonwealth and development affairs की। ओके, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। डेविड कैमरॉन ये 2010 से 2016 तक के ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं उत्तराखंड, उत्तराखंड नहीं यूनाइटेड किंगडम के, 2010 से 2016 तक रहे ये प्राइम मिनिस्टर। अगला क्वेश्चन है question number 37, which of the following desert lies in Eastern Asia. पूर्वी एशिया का कौन सा मरुस्थल है जो ऑप्शन में दिए गए? तो Gobi desert is the eastern desert, option A correct होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 है, identify the smallest ocean from among the following. सबसे छोटे समुद्र की पहचान निम्नलिखित में से कीजिए। Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean या आर्कटिक, आर्कटिक ओशियन। तो Arctic Ocean is the smallest ocean among the following, option D correct होगा, Arctic Ocean. Question number 39 है, which of the following authors is matched correctly with his oblique her book. जो सही ऑप्शन है इनमें से ऑथर का, तो इनमें जो सही मैच है वो है पॉल लेंच का। पॉल लेंच के द्वारा जो नोवेल लिखी गई है, ये एक आयरिश ऑथर है, इन्होंने इनकी नोवेल है ये prophet song. Okay, prophet song, option B इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, लास्ट क्वेश्चन है, which of the following statement about, about aspirin is not correct. जो यहाँ पे स्टेटमेंट सही नहीं है वो बतानी है। जो इनमें से स्टेटमेंट सही नहीं है, it is effective in relieving pain, it has anti blood clotting action, third है it belongs to narcotic, fourth है it has neurologically active drugs, active drug. तो जो यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है वो है it belongs to narcotic analgesic. Okay, तो ऑप्शन सी ये करेक्ट नहीं है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। यहाँ पूछा था कौन सी सही नहीं है। Okay, so that's it.
इन केस अगर आपने हमारा Telegram ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको मिलेगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डायरेक्ट Telegram हमारा ज्वाइन कर पाएंगे। एंड व्हाट्सएप पे हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको व्हाट्सएप का लिंक अगेन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप ज्वाइन कर पाएंगे वहाँ से डायरेक्ट, या आपको वीडियो की फर्स्ट कमेंट पे भी आप इन दोनों का Telegram का और व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। Thank you so much.